Hello students, how are you all? Students, आज हम पढ़ेंगे Corynebacterium diphtheria के बारे में। आइए तो हम इंट्रोडक्शन से शुरू करते हैं। Students, Corynebacterium diphtheria cylindrical rod shape के होते हैं एंड इनकी बोथ एंड पे क्लबिंग होती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इनकी बोथ एंड पे क्लबिंग होती है एंड ये प्लियोमॉर्फिक होते हैं। Students, Corynebacterium diphtheria non capsulated acid fast gram positive होते हैं एंड इनकी जो ग्रैन्यूल्स होती है वो पॉलीमेटाफॉस्फेट से कंपोज्ड होती है। स्टूडेंट्स, Corynebacterium diphtheria की जब हम स्टेनिंग करेंगे लोइफर्स मिथिलीन ब्लू से तो ब्लूइश पर्पल मेटाक्रोमैटिक ग्रैन्यूल्स हमें दिखती हैं पोलर बॉडीज़ के साथ। स्टूडेंट्स, Corynebacterium diphtheria की आप अपीयरेंस देख सकते हैं इस स्लाइड में। ये चाइनीज लेटर्स की तरह अपीयर होते हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम इनके क्लासिफिकेशन की बात करें, कॉर्नीबैक्टीरियम की क्लासिफिकेशन की बात करें तो Corynebacterium diphtheria एंड डिप्थेरॉइड्स ये एक जैसे से ही दिखते हैं और ये gram positive club shaped rods होते हैं। इनमें से कुछ सैप्रोफाइटिक होते हैं एंड सैप्रोफाइटिक का मतलब मैंने आपको लास्ट lecture वीडियो में भी, प्रीवियस lecture वीडियो में भी बताया था कि सैप्रोफाइटिक का मतलब है कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो डेड और डिकेइंग मैटर पे सर्वाइव करते हैं। तो इनमें से कुछ सैप्रोफाइटिक होते हैं एंड कुछ एनिमल्स में डिसीजेस प्रोड्यूस करते हैं। Students, Corynebacterium diphtheria most important pathogen होता है इस ग्रुप का। अगर हम इनकी morphology एंड culture characteristics की बात करें तो ये स्मॉल ग्राम पॉजिटिव बैसिली होते हैं और इनकी जो अरेंजमेंट होती है वो चाइनीज़ लेटर्स की तरह होती है, जैसा कि अभी आपने इससे पहले वाली स्लाइड में देखा था। अगर इनको हम ब्लड अगर की सरफेस पे ग्रो कराते हैं तो किस तरीके की कॉलोनी अपीयर होगी? तो ब्लड अगर के सरफेस पे ये raised translucent grey colonies appear होती है इनकी। स्टूडेंट्स, अगर हम क्लासिफिकेशन मैक्लियोड की बात करें तो इनको थ्री टाइप्स में क्लासिफाई किया गया है, gravis, intermedius and mitis. Gravis जो है वो most serious haemorrhagic paralytic complications cause करता है, एपिडेमिक कॉज करता है and intermediate intermedius haemorrhagic cause करता है।
एंड माइटिस जो है वो ऑब्स्ट्रक्टिव कॉम्प्लिकेशंस कॉज करता है और एंडेमिक जियोग्राफिकल लोकेशंस इनकी जो है वो डिफर करती है। अब Corynebacterium की morphology थ्री morphological टाइप्स है Corynebacterium diphtheria का। And three morphological types of Corynebacterium diphtheria are found on tellurite containing media. Tellurite containing media पे इनके तीन मॉर्फोलॉजिकल टाइप्स जो है वो पाए जाते हैं। माइटिस जो है वो ब्लैक कॉलोनी फॉर्म करती है ग्रे पेरिफेरी के साथ। माइटिस ब्लैक कॉलोनी फॉर्म करती है with a grey periphery and gravis large grey colonies form करती है and intermedius small dull grey to black colony form करती है। एंड ये सब के सब इम्यूनोलॉजिकली आइडेंटिकल टॉक्सिन्स जो है वो प्रोड्यूस करते हैं। ये सब के सब इम्यूनोलॉजिकली आइडेंटिकल टॉक्सिन्स प्रोड्यूस करते हैं। अगर इनकी हम culture characteristics की बात करें तो इनको हम 35 टू 37 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर इंक्यूबेट करते हैं 24 आवर्स के लिए। एंड इनको जो सुटेबल पीएच चाहिए ग्रोथ के लिए वो 7.8 टू 8 होती है for good growth. And they require access to oxygen. And ये कैटलेज पॉजिटिव होते हैं एज इनको इनकी ग्रोथ के लिए ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है। सो इट्स क्वाइट ओबियस कि ये कैटलेज पॉजिटिव होते हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम रेसिस्टेंस की बात करें तो ये कितने टेम्परेचर पे कितने टाइम में किल हो जाएंगे, तो ये 58 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे 10 मिनट्स में ही किल हो जाएंगे एंड ये 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर एक मिनट में किल हो जाएंगे। इवन ये ब्लैंकेट्स पे, फ्लोर डस्ट पे, टॉयज़ पे, इनामिनेट ऑब्जेक्ट्स पे सर्वाइव करते हैं। अब स्टूडेंट्स, डिप्थीरिया होता क्या है? What is diphtheria? तो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के लोकल टिश्यूज़ में इन्फेक्शन होता है इसमें, जिसमें टॉक्सिन्स का प्रोडक्शन होता है जो कि हार्ट और पेरिफेरल टिश्यूज़ पे सिस्टमिक इफेक्ट डालता है। स्टूडेंट्स, अगर हम इनके culture characters की बात करें तो इनको अपनी ग्रोथ के लिए इनरिचमेंट मीडिया की ज़रूरत होती है जिसमें ब्लड, सेरम या एग प्रेजेंट होना चाहिए एंड 37 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, पीएच 7.4 होना चाहिए। ये एरोबिक और फैकल्टेटिव एनारोबिक होते हैं। एंड कॉमन मीडिया जो हम यूज़ करते हैं इनको ग्रो कराने के लिए वो Loeffler serum slope and tellurite blood agar है।
स्टूडेंट्स, बायोकेमिकल रिएक्शन की बात करें तो ये एसिड प्रोडक्शन करते हैं glucose, galactose, maltose, dextrin and ये एसिड प्रोडक्शन नहीं करते हैं किनके किनके साथ, तो लैक्टोज, मैनिटॉल, सुक्रोज, इनके साथ ये एसिड प्रोडक्शन नहीं करते हैं। एंड ये ग्लूकोज, गैलेक्टोज, माल्टोज, डेक्सट्रीन के साथ एसिड प्रोडक्शन करते हैं। एंड ये सब के सब fermentation reaction, all fermentation reaction tested in his serum sugars. His serum sugars में सारे फर्मेंटेशन रिएक्शंस टेस्ट किए जाते हैं एंड ये यूरियस नेगेटिव टेस्ट होते हैं। यूरियस टेस्ट इनके लिए नेगेटिव होता है, ये नेगेटिव रिजल्ट शो करते हैं यूरियस टेस्ट पे। पैथोजेनेसिटी की बात करें तो ये बैक्टीरिया इन्वेड करते हैं, कॉलोनाइज करते हैं, प्रोलिफरेट करते हैं एंड ये टॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं एंड ये एपिथेलियल एंड न्यूट्रोफिल्स को किल कर देते हैं। ये हमें pharyngitis and cutaneous lesions cause करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। lab diagnosis की बात करें तो हम कैसे डायग्नोस करेंगे इनको, तो specific treatment is more important than laboratory diagnosis. Specific treatment ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है lab diagnosis के लिए। एंड डिप्थेरिया बैसिली को हम आइसोलेट कर, कर सकते हैं, isolation of diphtheria bacilli and testing for toxigenicity. Students, जैसा कि हम जानते हैं कि Corynebacterium diphtheria जो डिसीज़ कॉज करते हैं वो अपने टॉक्सिक इफ़ेक्ट की वजह से कॉज करते हैं। ये टॉक्सिन्स प्रोड्यूस करते हैं एंड उस टॉक्सिन की वजह से ही ये डिसीज़ कॉज करते हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम सैंपल कलेक्ट करने की बात करें तो हम throat swabs, smear examination, gram staining, then immunofluorescent methods को यूज़ कर सकते हैं, या फिर हम इनको Loeffler serum slope, tellurite blood agar और ब्लड आगार पे कल्चर कर सकते हैं। Students, growing the Corynebacterium diphtheria, उनको हम ग्रो कराते हैं तो अगर उनको हम सेरम स्लोप पे ग्रो कराते हैं तो छः से आठ, सिक्स टू एट आवर्स में ग्रोथ हो जाती है। एंड बेसिली अगर हम इनको स्टेन करते हैं, हम एल्बर्ट स्टेन करते हैं तो जो बेसिली है उसके मेटाक्रोमैटिक ग्रैन्यूल्स जो है वो दिखती है हमें। एंड टेलुराइड ब्लड अगर पे जो इनको हम ग्रो कराते हैं तो दो दिन लगते हैं इनकी मैनिफ कॉलोनीज़ के मैनिफेस्टेशन के लिए, दो दिन लग जाते हैं। स्टूडेंट्स, आप ये देख सकते हैं इनकी कॉलोनी की morphology. जैसा कि हमने डिस्कस किया था कि ये ब्लैक कलर की कॉलोनी फॉर्म करते हैं विद ग्रे पेरीफेरी, ये आपको दिख रहा होगा। कुछ सिर्फ ग्रे डल ग्रे कलर की, dull grey to black colour की कॉलोनी फॉर्म करते हैं, कुछ ब्लैक कलर की कॉलोनी फॉर्म करते हैं। तो आप देख सकते हैं इनकी कॉलोनी की morphology को। स्टूडेंट्स, अगर हम एपिडेमियोलॉजी की बात करें तो डेवलप्ड नेशन में ऑलरेडी इरेडिकेट हो चुका है एंड टू टू फाइव ईयर्स के जो चिल्ड्रेन हैं उनमें ज़्यादा इफ़ेक्ट ये डालते हैं एंड इनकी असिम्टोमेटिक करियर इनके कैरियर्स भी होते हैं and person to person contact से स्प्रेड होते हैं, कैरियर स्प्रेड होते हैं एंड अगर आप प्रोलॉन्ग्ड कॉन्टैक्ट में हैं किसी इन्फेक्टेड पर्सन के तो यहाँ से भी ये स्प्रेड हो जाते हैं। अगर इनके ट्रीटमेंट की बात करें तो एंटीबायोटिक ज़्यादा यूज़फुल नहीं होता है एक्यूट इन्फेक्शन में। इवन एंटीटॉक्सिन जो है वो ज़रूर देना चाहिए हमें प्राइमरी कंसर्न के तौर पे, क्योंकि यहाँ जो डिसीज़ करते हैं, ये इन्फेक्शन कॉज करते हैं, ये टॉक्सिन की वजह से करते हैं। तो एंटीटॉक्सिन हमें रेकमेंड करना चाहिए और प्रोवाइड कराना चाहिए पेशेंट को प्राइमरी कंसर्न के तौर पे। एंड एंटीटॉक्सिन्स हम हॉर्स सेरम से ऑब्टेन करते हैं। एंड जो कॉमनली एंटीबायोटिक्स हम यूज़ करते हैं इनकी ट्रीटमेंट के लिए वो है पेनिसिलिन पेरेंटली हम ये यूज़ करते हैं, या ओरल एरिथ्रोमाइसिन हम यूज़ करते हैं। Thank you so much students, I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.